हाई गाईज आज हम करेंगे सिंपल कुर्टे की कटिंग यह है उसके मेजरमेंट्स यहां मैंने फैब्रिक को डबल फोल्ड कर लिया है अब सबसे पहले हम कुर्टे की लेंद माप करेंगे हमारी कुर्टे की लेंद है 36 तो हम उसमें 1 इंच प्लस करके 37 इंच पे माप लगाएंगे हमें चोल्डर माप करना है मेरी चोल्डर की लेंद है 11 इंच तो हम उसको डिवाइट करेंगे 2 से तो आएंगा 5.5 प्लस 0.5 इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है मार्जिन के लिए तो होगा 6 अब हम लेंगे चाती क चट्टा भाग प्लस 2 इंच तो होगा 8 इंच फिर हम वहाँ सिसी दी लाइन खीच कर चाती का चौता भाग प्लस 2 इंच लेंगे तो वह होगा 11 इंच उस पर हम निशान लगाएंगे उसके बाद हम उपर से रपकर नीचे तक लेंगे वह होगा 14.5 मेरा कमर लंबाई है और हिप लेंद है 21 इंच तो मैं वहाँ पर निशान लगा रही हूँ कमर लंबाई चेस्ट की लंबाई से 1 इंच काम होता है तो मेरा चेस्ट लेंद था 11 तो मैं उसमें से माइनस कर लूँगी 1 इंच तो आएंगा 10 इंच मेरी हिप की मेजर्मेंट है 19 इंच तो मैं उसको 2 से डिवाइट करूँगी तो आएंगा 9.5 इंच प्लस उसमें मैं आदा इंच मिला लूँगी तो आएंगा 10.25 इंच अब हम सब लाइनस को जॉइन कर लेंगे अब हम उपर से लेकर नीचे तक एक स्ट्रेट लाइन निकाल लेंगे उसके बाद आम हुल की जगह से देड़े इंच पर निशान लगा लेंगे यहां से हमें शोल्डर डाउन करना है तो हम आदा इंच पर निशान लगा कर वहाद से सीधी लाइन खीच लेंगे शोल्डर डाउन करने के लिए अब हम माक कर लेंगे हमारी कितना है मेरा साथ इंच आ रहा था तो मैंने साड़े तीन इंच पर निशान लगा कर उसे गुलाई दे दिया है आपका जितना भी आएंगा उसका आप हाफ करके उसका संटर पॉंट निकाल के उसे शेप दे देना फ्रंट के लिए हम आदा इंच अंदर लेकर उसे शेप दे देंगे अब हम नीचे का पॉर्शन माक करेंगे मेरा दस था तो उसमें में एक इंच मिला लूंगी तो वह हो जाएगा गैरा इंच अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे अब हम इस पे कर्स लगा लेंगे अब हम दोनों को अलग कर लेंगे और फ्रंट की आम हूल की कटिंग हम कर लेंगे अब हम निशान लगा जेंगे प्रंट का यह हो गई हमारी कुर्टे की कटिंग अब हम मां अब हम ने आंब हम मां कर लेंगे ने शीए तक बेंगे हम इससे मां आपक निए ऊक्राद बिस्टैस्टैस्टैस्टैंग अब भूड़ब्या चीण के लिए लिए लुड़ब। पक्रविए लिएष अबिएबब आपकोई